मित्रों, चलिए ले चलते हैं आपको 2017 के खतरनाक सफ़र पे। ये सफ़र जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप डायरेक्ट पेपर पे अटैक करेंगे, धावा बोलेंगे, फील लेंगे कि पेपर होता कैसा है, क्योंकि जो कमियां हैं आपकी ना वो रियलाइज़ हो जाएंगी, और वो रियलाइज़ होने के बाद आप उन वीक एरिया में फोकस करेंगे जहां आपको ज़्यादा ज़रूरत है। पैटर्न पता होने से एक चीज़ और होता है कि हमको एक्चुअल क्वेश्चन का अंदाज़ा लग जाता है कि हम कैसे पढ़ें, कैसे मेमोराइज़ करें। दूसरी बात, कुछ क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं, वो भी लाभ मिलता है। तीसरी बात, पेपर लगाने से हमारा जो भय खत्म हो जाता है। कई बार हमको चीज़ें आती हैं पर पेपर देने की गलती की वजह से हम गलत कराते हैं एग्जाम में, तो वो भय जब हट जाएगा तो चार से पाँच नंबर आपके वैसे ही बढ़ जाएंगे। तो ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं और ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन करेंगे ताकि ज़्यादा लोड भी ना आए आपके ऊपर, आप मेमोराइज भी करते रहें चीज़ों को और उधर पढ़ाई भी करते रहें। पेपर और पढ़ाई साथ में चलेगा। आज जीके का मैं लिया हूँ ट्वेंटी क्वेश्चन। तो देखिए, विधानसभा में जीएसटी कानून पारित करने वाला पहला राज्य कौन था? विधानसभा में जीएसटी कानून पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन था? देखिए, तमिलनाडु, असम, गुजरात, मध्य प्रदेश, चार ऑप्शन दिए हैं। असम इसका आंसर है, ग्रीन में है। पर मान लीजिए आपको आंसर नहीं मालूम होता तो, तो क्या इस प्रश्न को सही कर सकते थे? हाँ, बिल्कुल कर सकते थे। कोई भी एग्जाम हो, हंड्रेड परसेंट किसी को नहीं आता है, ये जानिए। पटवारी पेपर सौ नंबर का है, हो सकता है पचहत्तर से अस्सी, पचहत्तर, छिहत्तर आपसे बन जाए। बीस क्वेश्चन बचेंगे, उसमें तुक्का मारना पड़ेगा। तुक्का मारना अपने आप में कला होता है। ऐसा तुक्का मारिए कि बीस क्वेश्चन है तो कम से कम सात आठ तो सही हो जाए। तो ये कला भी हम सीखेंगे। अब देखिए, पूछ क्या रहा है, जीएसटी लेजिस्लेशन, जीएसटी कानून पारित। अब जीएसटी एक बहुत बड़ी चीज़ है, तो जब भी कोई बड़ी चीज़ लॉन्च करती है भारत सरकार तो पहले छोटे राज्य में, छोटी जगह में टेस्ट करती है। अब जानते हैं असम है, गोवा है, नॉर्थ ईस्ट का एरिया है, ये सब छोटी जगह हैं कंपेरेटिवली। तो असम जो है इसका डायरेक्टली आंसर हो गया। तमिलनाडु, गुजरात, मध्य प्रदेश ये कंपेरेटिवली बड़े राज्य माने जाते हैं। अगला देखिए, where is the institute of wood science and technology located? काष्ठ विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है? बेंगलोर, जबलपुर, भोपाल, सतना। अब जनरली इसको आप जबलपुर लगा के आते, मुझे पता है क्यों क्यों क्योंकि काष्ठ विज्ञान लकड़ी की बात है। आप सोचते हैं जबलपुर के पास मंडला उंडला है, बालाघाट, मार दो साले को, हो सकता सही हो जाए, एक नंबर पक्के अपने। अरे भैया, पेपर बनाने वाला क्या मूर्ख है? पर हाँ, आप उसको मूर्ख बना सकते हैं आप अगर ट्रिक समझ गए। अब देखिए इस क्वेश्चन को देखिए, चार ऑप्शन दिया है, पूछा गया काष्ठ विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान, बेंगलोर, जबलपुर, भोपाल, सतना। अब जबलपुर, भोपाल, सतना जो है तीनों क्या हैं? एमपी में हैं, तीनों एमपी में हैं। तो आपको थोड़ा अगर लॉजिक लगाइए तो बेंगलोर अलग लग रहा है, तो चांस किसके हैं? बेंगलोर के सही होने के। ये ट्रिक कब बता रहा हूँ? ये ट्रिक तब बता रहा हूँ जब आपको क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है, तब आपको बीस क्वेश्चन जो हैं अस्सी आप सही कर लेंगे सौ में, बीस में तुक्का मारना पड़ेगा नहीं मारना पड़ेगा? आता है तब तो ठीक है, नहीं आता है तो भी आप कर सकते हैं। अगला देखिए, भारत में कौन सी संस्था एक लोकप्रिय विज्ञान मासिक साइंस रिपोर्टर का प्रकाशन करती है? क्या पूछ रहा है? एक संस्था बता दो जो एक मैगजीन पब्लिश करती है। कौन सी मैगजीन? Science reporter. अब देखिए, एनआरडीसी दिया, एनआईएससीआईआर दिया, नेहरू सेंटर दिया, आईएसडब्ल्यूए दिया। अब ऑप्शन एलिमिनेट कैसे करते हैं ये आप सीखिए। नेहरू सेंटर क्या है? कला का केंद्र हट गया। अब देखिए तीन एन के हैं और एक I S W, तो ये तो ऑटोमेटिक फोर्थ वाला हट गया, क्योंकि ये तीन एन क्यों दिए हैं? ताकि आप कंफ्यूज हो जाएं। तो पहली बात तो फोर्थ वाला हट गया। अब आंसर किस में है? फर्स्ट सेकंड थर्ड में है। नेहरू सेंटर भी हट गया, कला केंद्र बचा कौन सा? एनआरडीसी और एनआईएससीआईआर। अब एनआरडीसी जो है वो लास्ट में सी लगा है, क्या है? कंपनी या कॉर्पोरेशन है, तो कंपनी क्यों मैगजीन वैगजीन प्रकाशित करेगी, है ना? तो एनआईएससीआईआर हो जाएगा। देखिए आर लगा है मतलब कोई रिसर्च का इंस्टीट्यूट है, I R मतलब कोई रिसर्च का इंस्टीट्यूट है, उससे भी आप गेस कर सकते हैं। गेस करना अपने आप में कला है। देखिए अगला क्वेश्चन पढ़िए, निम्नलिखित में कौन सी नदी भोपाल के सबसे निकट बहती है? इजी क्वेश्चन है। नर्मदा आप जानते हैं जबलपुर के पास जो बड़ा शहर है, तापी भी आपको पता है, पार्वती भी पता है, तो बचा क्या? बेतवा। और नेशनल स्पोर्ट्स डे किस दिन सेलिब्रेट होता है? राष्ट्रीय खेल दिवस। क्या लगाएंगे आप? उनतीस अगस्त, सबको रटा है, करंट अफेयर के बेसिक क्वेश्चन है जो डेट्स वाले होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन पे नजर डालिए। एक राज्य का राज्यपाल क्या होता है? राज्य का राज्यपाल संवैधानिक प्रमुख होता है, वास्तविक प्रमुख होता है, आनुवांशिक प्रमुख होता है, संसदीय प्रमुख होता है। क्वेश्चन को समझिए, राज्यपाल की बात हो रही, राज्यपाल हो या राष्ट्रपति हो, ये क्या होते हैं? ये नाम के मुखिया होते हैं, मतलब वास्तविक मुखिया नहीं है। वास्तविक मुखिया कौन होते हैं? प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री। तो वास्तविक तो कट गया। अनुवांशिक मतलब राजा का बेटा राजा, प्रधानमंत्री का बेटा प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री का बेटा मुख्यमंत्री, ऐसा तो है सिस्टम नहीं अपने यहाँ, वो भी कट गया। संसदीय प्रमुख, अब देखिए राज्यपाल हो या राष्ट्रपति हो, ये संसद में एक्टिव पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, तो संसदीय प्रमुख होना ये भी गलत हो गया। बचा क्या? संवैधानिक प्रमुख। जी हाँ, संविधान ने इन्हें हेड ऑफ स्टेट की उपाधि जरूर दी है, लेकिन वास्तव में काम कौन करता है? काम करने वाले प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री हैं। तो राज्यपाल जो है किसी राज्य का संवैधानिक प्रमुख हो जाएगा। अगला देखिए, who is the comptroller and auditor general of India? वर्तमान में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? ये करंट अफेयर क्वेश्चन है, 2017 में कौन थे? राजीव महर्षि थे। आगे बढ़िए, who was the first ODI cricket captain of India? अब क्रिकेट का तो आपको हिस्ट्री भी पता होना चाहिए, Ajit Wadekar. Who is known as smiling Buddha? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। स्माइलिंग बुद्धा आप पढ़े होंगे हिस्ट्री में कि इंदिरा गांधी ने जब पोखरण का विस्फोट कराया था न्यूक्लियर का, तो कोड नेम क्या रखा था? स्माइलिंग बुद्धा। तो code name for India first successful nuclear bomb test. अगला देखते हैं, अशोक चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? तो बच्चों वाला प्रश्न है, 24 तीलियां होती हैं, 24 घंटे आप काम कीजिए, उसका प्रतीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक सेकंड, कुछ काम। क्या इधर आओ, क्या हो गया?